हेलो फ्रेंड, मैं anand_raj आप सबों के बीच। देखिए आज हम aryabhatt knowledge university जो आपका पटना में है उसका जो 2021 में एग्जाम हुआ था सेशन 20-22 का, उसका हम B.Ed.1st year का देखिए कोर्स 1 से लेकर आपका सब क्वेश्चन बताएंगे, समझे। देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखना बहुत जरूरी है क्योंकि आपका उससे पैटर्न पता चलेगा कि कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, समझे। तो देखिए इसमें हम कोर्स 1 से लेकर कोर्स 7 जो मेथड होता है सब क्वेश्चन बताएंगे। तो आइए हम सबसे पहले आपको बताते हैं कोर्स 1 जो होता है आपका चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप होता है, उसका हम क्वेश्चन बताते हैं। देखिए ऊपर लिखा हुआ है यहाँ पर B.Ed.1st year exam 2021 childhood and growing up course 1 का नाम है। टाइम 3 घंटा मिलता है। फुल नंबर आपका फुल मार्क्स कितना होता है, 80 नंबर, 20 नंबर का प्रैक्टिकल होता है। देखिए इसका कुछ एक अथी का बता देते हैं क्योंकि 3 पेपर है, पेपर 1 पेपर 2 जो आपका कंटेम्प्रोरी इंडियन एजुकेशन है और पेपर 3 आपका लर्निंग एंड टीचिंग है, तीनों आपका 80-80 नंबर का होता है। देखिए इसमें आपका लिखा हुआ है कि there are 9 question in the this paper, यानी 9 को क्वेश्चन इसमें होगा। क्वेश्चन नंबर 1 अटेम्प्ट करना एकदम जरूरी है, समझिए। आप रो के दीजिए चाहे गा के दीजिए, लेकिन आंसर देना है, नहीं तो आपका मतलब नंबर नहीं चढ़ेगा, समझिए। वही कह रहा है क्वेश्चन नंबर 1 अटेम्प्ट यानी 8 आउट ऑफ द 12, यानी 12 में से 8 का जवाब देना है, इनकम्पल्सरी यानी अनिवार्य है, यानी क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर देना क्या है, अनिवार्य है। फिर लिखा है attempt 4 question 1 question from each unit, यानी प्रत्येक यूनिट से एक क्वेश्चन का जवाब देते हुए आपको 8 में से कितना का जवाब देना है, 4 का देना है, क्योंकि निर्देश पढ़ना इंस्ट्रक्शन पढ़ना बहुत जरूरी होता है, नहीं तो आपका फिर नंबर कम जाएगा। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 में 8 क्वेश्चन का जवाब देना है, समझे, 12 क्वेश्चन होगा। पहला क्वेश्चन है बालकों की शारीरिक वृद्धि का सामान्य रूप लिखिए, यानी write the general pattern of physical growth of children. दूसरा क्वेश्चन है मानसिक विकास के विभिन्न क्षेत्रों को बताइए, यानी give the various areas of mental development. तीसरा क्वेश्चन है सी नंबर एरिक्सन की मनोसामाजिक विकास सिद्धांत को लिखिए, यानी write the Erikson theory of the psycho social development. चौथा क्वेश्चन है किशोरावस्था को परिभाषित कीजिए, डिफाइन एडोलसेंस। आगे क्वेश्चन है किशोरावस्था संबंधी रूढ़ि, रूढ़ि धारणा का उल्लेख कीजिए, यानी write on stereotypy of adolescence. फिर है आपका अगला क्वेश्चन किशोरावस्था में शिक्षक की भूमिका का उल्लेख कीजिए, यानी write the role of teacher in adolescence. अगला है किशोरावस्था की विशेषता बताइए, यानी write the characteristics of the adolescence. अगला है समाजीकरण की अवधारणा बताइए, यानी give the concept of socialisation. अगला है समाजीकरण में परिवार की भूमिका बताइए, यानी write the role of the family in socialisation. अगला है बिहार में असमानता के कारण बताइए, यानी give the cause of the inequality in Bihar. अगला है बुद्धि की अवधारणा बताइए, write the concept of intelligence. अगला है कुसमायोजित बालक के लक्षण बताइए, write the symptom of a meddler children.
अब हो गया बारह में से आपको आठ का जवाब देना था। दो नंबर क्वेश्चन है, देखिए यूनिट वन में आपका दो और तीन क्वेश्चन है, इसमें से आपका कोई एक क्वेश्चन का जवाब देना है, यानी दो क्वेश्चन है, दो नंबर और तीन नंबर, इसमें से आपको एक क्वेश्चन का जवाब देना ही है। क्वेश्चन है पियाजे के अनुसार बालक के संज्ञानात्मक विकास की विवेचना के लिए, यानी discuss the cognitive development of a child according to the Piaget. तीसरा क्वेश्चन है बिहार के विशेष संदर्भ में बच्चों के समसायिक वास्तविकताओं का परीक्षण कीजिए, यानी examine the contemporary relative of children with special focus on Bihar. Unit two का चौथा क्वेश्चन है एक किशोर के विकास से संबंधित प्रमुख मुद्दे एवं कारकों की व्याख्या कीजिए। पांचवा क्वेश्चन है एक किशोर के सामाजिक एवं भावात्मक विकास की विवेचना कीजिए, समझे। यूनिट थ्री में क्वेश्चन है बालक के समाजीकरण के प्रमुख घटक एवं माध्यम के रूप में शिक्षा का परीक्षण कीजिए। सातवां क्वेश्चन है बिहार में एक बालक के समाजीकरण की प्रक्रिया एवं समस्याओं का विवेचना करिए, समझे, यानी discuss the process and the problem of socialization of a child in Bihar. आइए यूनिट फोर है व्यक्तित्व को परिभाषित कीजिए, इसके प्रकार एवं विशेषक विशेषक सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। नौवां क्वेश्चन है लास्ट है मानसिक स्वास्थ्य को परिभाषित कीजिए, एक बालक के मानसिक स्वास्थ्य में शिक्षक की की भूमिका का परीक्षण कीजिए, समझे। एक कोर्स वन का क्वेश्चन हो गया। आइए कोर्स टू में सेम पैटर्न वही रहता है, नौ क्वेश्चन रहेगा। क्वेश्चन नंबर एक का जवाब देना है एकदम अनिवार्य रूप से, और इधर आठ में से चार का जवाब देना है प्रत्येक यूनिट में से एक एक, समझे। तो आपका एक नंबर क्वेश्चन में आपका जो बारह को है ऑब्जेक्ट दो नंबर का होता है। क्वेश्चन है आपका ए नंबर संवैधानिक मूल्य को परिभाषित कीजिए। दूसरा का है एनसीटी के मुख्य कार्य क्या है। तीसरा का है शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है, व्याख्या करें। अगला है राष्ट्रीय ज्ञान आयोग 2005 को परिभाषित कीजिए। अगला है निषेधात्मक शिक्षा से आप क्या समझते हैं, यानी निगेटिव एजुकेशन। अगला है मोंटेसरी स्कूल में शिक्षक की भूमिका। अगला है वर्धा समिति की दो अनुशंसाएं लिखिए। अगला है समानता का संवैधानिक प्रावधान क्या है। अगला है प्लेटो का गुरु कौन था। अगला है मतलब जे नंबर सामाजिक न्याय को परिभाषित कीजिए। अगला है के नंबर धार्मिक सहिष्णुता को परिभाषित कीजिए। और लास्ट है मध्याह्न भोजन योजना, समझे। आइए यूनिट वन का दो नंबर क्वेश्चन देखते हैं। प्रकृतिवाद क्या है, शिक्षा के क्षेत्र में इसका क्या योगदान है। तीसरा क्वेश्चन है रविन्द्रनाथ टैगोर के शिक्षा दर्शन की व्याख्या कीजिए, समझे। अगला क्वेश्चन है भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार विभिन्न लोकतांत्रिक मूल्य कौन से है, छात्रों में इन लोकतांत्रिक मूल्यों का विकास हेतु शिक्षा की भूमिका की विवेचना करें। पांचवा क्वेश्चन है मौलिक अधिकार के लिए शिक्षा के महत्व की विषय में लिखिए। अगला है यूनिट थ्री में मुदालियर आयोग की संतुतियों का वर्णन करें। अगला क्वेश्चन है वर्धा आयोग की मुख्य संततियों का संक्षेप में वर्णन करें, यानी बेसिक एजुकेशन इसी को बोलते हैं। यूनिट फोर में क्वेश्चन है राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा सन पाँच की मुख्य विशेषता एवं विद्यालय शिक्षा को समाज से जोड़ने के संदर्भ में दिए गए मुख्य संततियों का विवेचना कीजिए। नौवां क्वेश्चन है निम्नलिखित में किन्हीं पर दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। N C F T E दो हज़ार दस, सर्व शिक्षा अभियान, आर एम एस ए। आइए अब आते हैं लर्निंग एंड टीचिंग जो कोर्स थ्री होता है, इसमें भी आपका अस्सी नंबर का है, ये भी तीन घंटा का होता है। इसमें भी आपका नौ क्वेश्चन रहेगा, एक क्वेश्चन का जवाब मतलब एक नंबर क्वेश्चन का जवाब अनिवार्य रूप से देना है, समझे। और क्वेश्चन मतलब चार मतलब आठ क्वेश्चन में चार को प्रत्येक से एक एक का जवाब देना है। पहला क्वेश्चन है ए नंबर में सीखने के हस्तांतरण के सिद्धांत बताइए, यानी give the principle of the transfer of learning. दूसरा है शिक्षा में व्यक्तित्व का क्या महत्व है। सी नंबर में है थॉर्नडाइक के सीखने के नियम की व्याख्या कीजिए। डी नंबर है सृजनात्मकता बालक की पहचान कीजिए। अगला है बुद्धि का द्विखंड सिद्धांत क्या है। एफ में है कैट की संक्षेप में चर्चा करें। अगला है समायोजन से आप क्या समझते हैं। फिर है कलास्क्रिय अनुबंध तथा क्रिया प्रसूत अनुबंध में अंतर स्पष्ट कीजिए। अगला है सांवेगिक बुद्धि से आप क्या समझते हैं। अगला है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षक एवं विद्यार्थियों की भूमिका की चर्चा करें। के नंबर में है पौलव के सिद्धांत का कोई दो, दो शैक्षिक निहितार्थ लिखिए। आइए अब आते हैं यूनिट वन के दूसरा क्वेश्चन में अधिगम से आप क्या समझते हैं, अधिगम एवं ज्ञान निर्माण को उदाहरण से ही समझाएं। अगला है अधिगम को प्रभावित करने वाले कारकों को स्पष्ट कीजिए। विद्यार्थी के संज्ञान को व्यक्तित्व, सामाजिक एवं सांस्कृतिक विभिन्नता किस प्रकार प्रभावित करती है। आइए यूनिट टू का चौथा क्वेश्चन देखते हैं। वाइगोत्स्की के सामाजिक निर्माणवादी सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में इसके प्रयोग को उदाहरण से ही समझाइए। पांचवा क्वेश्चन है अंतर्दृष्टि अधिगम सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। अंतर्दृष्टि सिद्धांत की शैक्षिक उपयोगिता का वर्णन करें। अगला है अभिप्रेरणा से आप क्या समझते हैं। अधिगम प्रक्रिया में संवेगात्मक परिपक्वता एवं संवेगात्मक बुद्धि के महत्व को स्पष्ट कीजिए। सातवां क्वेश्चन है विद्यार्थियों में भयमुक्त अभिव्यक्ति, रुचि, समूह कार्य एवं सृजनात्मकता का विकास करने हेतु शिक्षक किस प्रकार कक्षा का वातावरण निर्मित करता है, समझे। आइए यूनिट फोर लास्ट है आपका व्यक्तित्व विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन से है, चर्चा कीजिए। लास्ट है बुद्धि क्या है, बुद्धि एवं अधिगम में क्या संबंध है, मल्टीपल इंटेलिजेंस को उदाहरण से स्पष्ट कीजिए। आइए अब देखते हैं कोर्स जो फोर होता है और फाइव सिक्स और सेवन जो मेथड होता है ये सब आपका चालीस चालीस नंबर का होता है। इसमें आपका डेढ़ घंटा टाइम मिलता है, समझे। इसमें क्वेश्चन भी कम है, इसमें छः क्वेश्चन रहेगा जिसमें से आपका एक क्वेश्चन का जवाब देना ही अनिवार्य है और यानी पाँच में से आपको तीन का जवाब देना है, समझे। तो दिखा हुआ है निम्नलिखित में किन्हीं पाँच प्रश्नों का उत्तर दीजिए, आठ प्रश्न रहेगा, समझे। इसमें आठ रहता है जिसमें से पाँच का जवाब देना रहता है। पहला क्वेश्चन है मातृभाषा और राष्ट्रभाषा में क्या अंतर है। दूसरा है प्रभावशाली पाठ्यक्रम से आप क्या समझते हैं। तीसरा है समाज में भाषा की भूमिका बताइए। चौथा है भाषा विकास को प्रभावित करने वाले तत्वों को लिखिए। अगला है लघु नाटक शिक्षण कितने प्रकार के होते हैं। अगला है पाठ्यक्रम को परिभाषित कीजिए।
एक, एक प्रभावशाली अध्यापक के गुण बताइए। और लास्ट श्रवण कौशल को परिभाषित कीजिए। समझिए इसमें से आठ में से कोई पाँच का जवाब देना है। ये दो नंबर क्वेश्चन देखते हैं, भाषा प्रयोगशाला क्या है, भाषा प्रयोगशाला में उपकरण और प्रक्रिया का उल्लेख कीजिए। तीसरा क्वेश्चन है, भाषा और समाज में क्या संबंध है, समाज के विकास में इसका क्या महत्व है बताइए। आइए आइए अब देखते हैं आपका चौथा क्वेश्चन है, भाषा को परिभाषित कीजिए। शिक्षण परीक्षार्थी हेतु शिक्षक परीक्षार्थी हेतु पाठ्यक्रम में भाषा की आवश्यकता महत्व की विवेचना कीजिए। पांचवा है आपका शिक्षा भाषा नीतियों के विभिन्न पक्षों की विवेचना करें। छठा क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। वार्तालाप एवं बातचीत, लघु नाटन शिक्षण, शॉर्ट प्ले टीचिंग। आइए अब आते हैं कोर्स आपका understanding discipline and subject course five है, समझे। इसमें भी आपका चालीस नंबर का है, डेढ़ घंटा इसमें भी टाइम रहता है, सेम वही है। पांच क्वेश्चन का जवाब देना है। शैक्षिक अनुशासन का शाब्दिक अर्थ बताइए। दूसरा है अनुभविक ज्ञान की अवधारणा बताइए। तीसरा है अनुशासन के दार्शनिक परिप्रेक्ष्य की व्याख्या कीजिए। ज्ञान की प्रकृति बताइए। विषय के गुण बताइए, मतलब अगला क्वेश्चन है विषय का प्रमुख तर्क वाक्य बताइए। अगला है आधिकारिक अधिगम की अवधारणा बताइए। अंतः विषयिक अधिगम की अवधारणा बताइए। नहीं, आठ में से आपको पाँच का जवाब देना है। ये दूसरा क्वेश्चन है अनुशासन में विषय की आवश्यकता है महत्व की विवेचना कीजिए। तीसरा क्वेश्चन है विषय के सामाजिक एवं मानव मानव शास्त्रीय परिप्रेक्ष्य का परीक्षण कीजिए। चौथा है राष्ट्रीय संदर्भ में अधिगमकर्ता के विकास हेतु अनुशासन के लक्ष्य एवं उद्देश्यों की विवेचना करें। पांचवा क्वेश्चन है आपका विषय संप्रेषण की प्रमुख प्रविधियों का वर्णन करें। छठा है शोध से आप क्या आशय है, विषय के संदर्भ में शोध की प्रक्रिया का विवेचना करें। आइए जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी में आते हैं हम लोग। कोर्स सिक्स जो होता है अभी चालीस का होता है, टाइम डेढ़ घंटा है, सेम वही है। आइए देखते हैं पांच क्वेश्चन, पांच का जवाब देना है आठ में से। लिंग पक्षपात को परिभाषित कीजिए, जेंडर बायस को। अगला है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की मूल विशेषता लिखिए। तीसरा है समाज को परिभाषित कीजिए। अगला है लिंग पूर्वाग्रह और लिंग रूढ़िवादिता में क्या अंतर है। अगला है लिंगीय विभेद की चर्चा कीजिए। लिंग शिक्षा हेतु विद्यालय पाठ्यक्रम का अभ्यास क्या है। अगला है लिंग के दो नियम लिखिए। अगला है B B B B B B P का पूरा नाम लिखिए। दूसरा क्वेश्चन है लैंगिक भेद को परिभाषित कीजिए, रूढ़िबद्ध लैंगिक धारणाओं का संक्षेप में वर्णन कीजिए। अगला है पितृसत्ता क्या है, भारतीय समाज में प्रचलित कुछ पितृसत्तात्मक प्रथाओं का उदाहरण दीजिए। चौथा है अपक्षपात एवं समानता से आप क्या समझते हैं, सामाजिक आधारों पर लिंग विशेष कृत के उद्भव की विवेचना करें। पांचवा क्वेश्चन है बिहार राज्य में लिंग समस्या क्या है, इसे हल करने के उपाय बताइए। छठा क्वेश्चन है विद्यालय पाठ्यक्रम और पाठ्यपुस्तक में लिंग पूर्वाग्रह व्याप्त रहते हैं, इसकी प्रकृति और तीव्रता की विवेचना कीजिए। आइए अब आते हैं मेथड के क्वेश्चन में। तो ये पैडागोजी ऑफ ए साइंस का क्वेश्चन है, फिजिकल साइंस का।
इसमें भी वही छः क्वेश्चन रहेगा, एक नंबर का जवाब देना है और इधर पाँच में से तीन का जवाब देना है। चालीस नंबर का भी होता है। मैथ का भी बताएंगे समझे। तो देखिए पहला क्वेश्चन है विज्ञान शिक्षण का दैनिक जीवन में क्या महत्व है। दूसरा क्वेश्चन है पदार्थ विज्ञान की दो विशेषता लिखिए, फिजिकल साइंस का। सी नंबर है समान उद्देश्य और विशिष्ट उद्देश्यों से आप क्या आप कैसे परिभाषित करेंगे। तीसरा है डी नंबर चौथा विज्ञान शिक्षण शिक्षक के गुणों को संक्षेप में लिखिए। अगला है प्रदूषण के कितने स्रोत है। अगला है विज्ञान मेले के उद्देश्य तथा महत्व का वर्णन करें। अगला है विज्ञान प्रयोगशाला पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। अगला है नीलपत्र का निर्माण कैसे किया, यानी ब्लू ब्लू प्रिंट। अगला है दूसरा क्वेश्चन है शैक्षिक उद्देश्यों के लिखने के संदर्भ में ब्लूम टैक्सोनॉमी की विवेचना कीजिए, विभिन्न स्तरों के दस उद्देश्यों को निर्मित कीजिए। अगला है ह्यूरिस्टिक विधि तथा प्रोजेक्ट विधि में क्या अंतर है, स्पष्ट कीजिए। विज्ञान शिक्षण के लिए दोनों विधियों की उपयुक्तता का वर्णन करें। चौथा क्वेश्चन है विज्ञान का क्या अर्थ है, विज्ञान की प्रकृति और महत्व के विषय में विस्तार से लिखिए। अगला है विज्ञान शिक्षण में मूल्यांकन का क्या महत्व है, अच्छे मूल्यांकन उपकरणों की विशेषता बताइए। छठा क्वेश्चन है विज्ञान प्रयोगशाला के लिए आवश्यक उपकरण, उनकी व्यवस्था, रख रखाव तथा चयन का विस्तार से वर्णन करें। अब आइए मैथ के क्वेश्चन में आते हैं। मैथमेटिक्स है ना, पैडागोजी, ये भी चालीस नंबर का होता है, सेम वही चीज़ है। पहला क्वेश्चन है गणित शिक्षण के सामाजिक मूल्यों को परिभाषित कीजिए। अगला है बी नंबर में इतना का मान ज्ञात कीजिए, समझे। तीसरा है गणित का विज्ञान के साथ क्या संबंध है। अगला है अनुकरण को परिभाषित करें। फिर है सूक्ष्म शिक्षण चक्र की प्रक्रिया क्या है। अगला इकाई योजना के लाभ लिखे, इसको हल करना है। ए प्लस एक बटा ए बराबर छः तो एक फोर प्लस एक बटा ए का मतलब फोर का मान कितना होगा। अगला है विश्लेषण और संश्लेषण विधि में क्या अंतर है। फिर दूसरा क्वेश्चन है गणित सभी विज्ञानों का विज्ञान है और सभी कलाओं की कला है। इस कथन की गणित द्वारा विभिन्न विज्ञान और कला विषयों को पढ़ाने और समझने में की जा सकने वाली सहायता के संदर्भ में व्याख्या कीजिए। तीसरा क्वेश्चन है भास्कराचार्य के गणित के क्षेत्र में योगदान की उनकी जीवनी सहित संक्षिप्त चर्चा करें। चौथा है विश्लेषण संश्लेषण विधि से आप क्या समझते हैं, इसके गुण और दोषों की चर्चा करें। पांचवा है अपने प्रदेश के विद्यालय में प्रचलित गणित पाठ्यक्रम में से किसी एक उप विषय पर एक पाठ्य योजना तैयार कीजिए, समझे। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया, समझे। तो धन्यवाद।